मैं अब आपको तीन राज्यों के तीन बड़ी खबरों से रुबरू कराऊंगे और सबसे पहले हम रुप करेंगे बिहार का अब दिल्ली में जिस तरीके से कोचिंग हाथसा हुआ है उसके बाद पटना प्रशासन जो है वो भी आक्शन मोड पे आ गई है तमाम जो कोचिंग सेंटर है जगे जगे वहाँ पर निरिक्षन कर रही है जाइजा ले रही है क्या कुछ कहें जिस तरह गर्बनाख कर रहा है राजेतर निरिक्षी में जितनी कोचिंग संसान में उसके बाद पटना में जो जिलाप अधिकारी बाद करने लिए है चल्शेकर सिंग ने कहा है कि जितने भी पटना में कोचिंग इस्टिट है उनकी जाच वह मैं आपको बताऊं कि पूरे पटना में लगवग 20,000 से उपर जो है कोचिंग और बड़े-बड़े कोचिंग इस्टिट है और लगातार अब उनकी जाच परताल की गई कल भी जो है श्रिकान जो इस्टियम है पूर्वी के उन्होंने जाच किया और मुसलम पूरहाट मतब गड़ माना जाता है पूरे बिहार का जो जितने भी कोचिंग संस्थान है लगवग लगवग पटना में यहीं पर है और बड़े कोचिंग संस्थान चाहिए वो खान सर की बात कर ली जाए चाहिए रहमान सर की बात कर ली जाए सारे वो बड़े नाम जो है मुसलम पूरहाट में मौजूद है और कल ज जो है वो छोटा है कई फायर सेफ्टी जो है उसका अभाव दिखा कई जो बेसिक सुविदा अगर हम कैसे दखते हैं चाहे वो शौचालाई की बात करनी जाए चाहे वाशुरूं की बात करनी जाए वो सारी बेशिक सुविदाएं भी बहुत बड़े-बड़े में जो है नदारत दिखी है पटना के अगर बोरिंग रोच और आए की बात कर ली जाए तो वहां पर सिर्फ एक ही इस्टिटूट का जो है अभी तक निबंदन हुआ है सबसे बड़ी चीज है कि हान सर और रहमान सर जो बड़े नाम माने जाते हैं यहां पर पटना में उन इस्टिटूट्स बढ़ रहा है लगबग 10 लाग से भी उपर पर इक्षारती हैं वंतिका पूरे बिहार से हैं पटना का रूप करते हैं चाहे वो बोर्ड का एक्जाम हो चाहे वो प्लस टू का एक्जाम हो चाहे ग्रेजिशन करके जो है यूपीसी डिपीसी की तैयारी को लेकर जो आते हैं आपर तो क्या सकते हैं कि दस बाइब पाश के रूम में आप आईएस को तियार करेंगे अप जो हैं? आईये संस्थान जो है संचालन करते हैं छोती सी जगा में लगबख हजारों लोग एक बार में वहाँ पर फढ़ने के लिए जाते हैं जो क्लासे होती है तो आप इससे अंदाजा लगा सकती है कि अगर माली जी कोई दुरगटना गटती है तो उसमें छात्र है भगदर में अ हुए हैं, किट्स नहीं लगे हुए हैं साथी साथ जो इंट्री और एक्जिट का गेट है वो बहुत छोटा है साथी साथ मैं बताऊं कि अमर्जनसी गेट हरे कोचिंग संस्थान को जो मानक है विहार कोचिंग संस्थान हदीनियम के ताथ कहा गया है कि जितने भी उनको एक emergency gate भी रखना होगा ताकि अगर कोई दुरगटना गटती है तो शात्रेवंद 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 उस emergency gate से बाहर निकल सेगे लेकिन बहुत कम ऐसे इस्ट्रिटूट्स हैं जहां पर ये emergency बहुत क्या शुनी के बराबर अगर सौमे कहें तो 99% ऐसे इस्ट्रिटूट्स हैं जिसमें emergency gate नहीं है हाली में जो होटल देखा था आपने पाल होटल में जब दुरगटा हुई थी जब आग लगी थी तो वहाँ पर फाइर सेथी नहीं था और किस तरह से वहाँ पर हलकान मचा था हवंतिका तो सरकार एक बार एक्शन में है जिनापा का समय दिया गया है जो भी coaching institutes हैं उनको दो हफने का समय दिया गया है कि कि क्या क्या खामिया है वो सारी चीजें जो है बाहर निकाल कर सामने लाये जाए और मैं आपको सबसे बड़ी बात बताउं कि जो मुसलम partiallyंब का एक से कैस सकते कि फैक्ट्री है यहा पर जो जीतने कोचिंग है मैं समझता हूँ पूरे विहार को भी जोड़ अगर लिया जाए तो उतने कोचिंग आपको नहीं मिलेंगे सडके साम के समय ऐसी होती है वंतिका कि उसमें चलना मुश्किल होता है लगबन हजारों हजार की संख्या में जो है शात्र पढ़ाई करने के लिए और सबसे बड़ी बात कि एक बैस में पांसो से हजार शात्र जो है परते हैं इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कि अगर कोई दुरगटना घट्ती है तो वहां का दिरिश्य कैसा होगा जिस तरह से लगतार जो है सरकार अब हराव कोचिंग दिली का जो हाथसा है जो ओल्ड राजंतानकर में जो हाथसा गटा था उसमें आपने साथ और पर देखा था कि डेस्मेंट में जो है चल रहा थ फिर से लगतार कोचिंग संस्थान भी बड़े मुनाफे के लिए जो है नियम को है ताक पर रखकर काम कर रहे हैं तो कई न कई सरकार अब एक्षन मोड में आई है और पूरी तरीके से डिली की घटना से सबक लेते हुए बिहार बेपक्तना की जो जिलादिकारी हैं चाहे प्रखंद सिक्षा पदादिकारी सारे वो लोग जो है टीम है वो गई थी और उन्होंने जाच किया था और जाच में लगवग लगवग जो जितने भी कोचिंग है वो मानक में अधूरे पाए गए सबसे बड़ी चीज है कि जो कोचिंग संस्थान है वन्तिका वो इतनी कह सकते हैं कि संकुछित जगों पे चल रहा है जहां पर लगवग लगवग आना बड़ी गाडियों का आना जाना अगर मालीजी कोई अगर हाथसा भी घटा है तो आपर फायर ब्रिगेट की टीम नहीं होसी कि मैं टूमें ओолько ना कि गारी सब्द्रकर सकते हैं तो सरकार बड़ी धायल दिखा रही अधार कोचिंग संस्थान जो है वहांपर है और ऐसे में देखिए कई छात्र जो इतने सारे छात्र अपने सपनों को ले करके आते हैं पढ़ाई करते हैं और उसमें खर्च भी बहुत होता है ऐसा नहीं कि पैसे नहीं लगते हैं उसके बावजूद भी उनकी जो मूलबूत सुविदाएं हैं वो उनको नहीं मिल पाती है चोटी-चोटे कमरे मिलते हैं और जिस तरीके से ये घटनाएं घट रहे हैं तो कहीं न कहीं छात्रों के भविशे के साथ जो है वो खिलवाण होते वे नजर आ रहा तो क्या इसके जिम्मदार कौन होगा सुवेंदू बिल्कुल जिस तरह से जो शात्र पढ़ने के लिए आते हैं और चोटे-चोटे कमरे में जैसे हमने देखा है कि भेड बकड़ियों को कसके रखा जाता है कमरे में उसी तरीके से शात्रे पढ़ाई करते हैं और कहीं न कहीं उनकी मजबूरी है अवंदिका कहीं न कहीं मजबूरी उनकी है सुदूर ग्रामिंग शेत्र से सब आते हैं और यहां आने के बाद अपने सपनों को पूरा करने के लिए अपने जेब के खर्च को बचाने के लिए उन तमाम इंसिट्यूट का सहारा लेना पड़ता है जहां एक बार में धेड बकरियों की तरह जो है छात्रों को ठूस कर वहां पढ़ाया जाता है इना वहां जो बुनियादी सुविदाएं हैं वो मौझूद होती है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आकिर छात्रों के भविशी के साथ इस तरह से खिलवार क्यों पाकिर जिस तरह से कोचिंग संच जिनका नीबंदन नहीं हो रखा है वो जिस तरह से कोचिंग का संचालन अवैद ही रूप से कर रहे हैं कहीं न कहीं यह प्रश्ट खड़ा करता है कि आखिर ऐसा क्यों आखिर पुलिस प्रशासन जो है आखिर प्रशासन जिस तरह से पटना के जिलादिकारी चंशेखर सिं बेस्मेंट में पानी गुषता है और पानी घुसने के बाद जो है तीन छात्र vistr शात्राओं की दूप की डूपने से मॉत हो जाती वहही बहुत कुछ हाल पटना का भी है वन्थी का पटना का जो मुसलमूरय हकिर्म ओंपर यहाद निचला तो सरकार को सबसे पहले तो ये निर्मे होगा, लेना होगा कि कोचिंग और इंस्ट्यूट के लिए भी अब एरिया तै किया जाए, जिस तरह से आप बस स्ट्राइंग तै करते हैं कि वहाँ पर जगह काफी परयाब तो मातरा में हो, जिस तरह से आप बाजार समीती तै करते ह कि वहाँ पर विक्रिज हो रही तो आप पर परयाब जगह हो, उसी तरीके से अब यहाँ सरकार को जो है, ये तै करना होगा कि छात्राओं के लिए, कोचिंग इस्ट्यूट के लिए एक जगह तै कर दी होगी, जहाँ पर पर परयाब संख्या में जगह हो, जहाँ पर तमाम वो गाडियां जा सके, कि कोई अगर दुरघटना घटती भी है, तो तुरित उस पर कारवाई हो, अगनिक शामक तुरंद उस पर कारवाई करे, इन सब पालूओं पर उस सरकार को ध्यान देना होगा, और सबसे बड़ी चीज, छात्रों के भविश्य के साथ, क्योंकि दस बाई चार के कमरे में, छे बाई आट के कमरे में, छात्र कैसे IAS और IPS बनेंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि जिस तरह से उनको पढ़ाई के लिए पटना आकर एक मोटी फीस के बाद एक छोटे से कमरे में बंद करके, कह सकते हैं, उसको की ठूस के पढ़ाय जाता जहां पर छात छात्रों के भबिशी के साथ किलवार हो रहा है, राजी सरकार ने इससे पहले नहीं की थी, लेकिन हराव कोचिंग की से सबक लेते हुए, पटना के जिला भी काभी में जो जाच करने ने दिया है, बहुत ही मैं समस्ता हूँ काभी में तारिफ निर नहीं है चलिए बहुत बहुत धनेवार शुबेंदू, इस खबर पर अधिक जानकारी हम लोगों से साजा करने के लिए, दर्सकों से साजा करने के लिए, तो देखें, पटना में भी जो है दिल्ली के बाद पटना प्रशासन एक्शन पर आ चुके है, और तमाम कोचिंग सेंटरों जाज की जारी है और अन्यमिता पाने पर उसे सील करने के भी आदेश दिये गया है, तब देखने वाली बात होती है कि इस गटना के बाद अपटना प्रशाशन जो है इसे लेकर कितने अलर्ट मोड पर है और कितनी कुछ कारवाई की जाती है